नमस्कार, आपका स्वागत है। ऑयल से लेकर telecom sector की लीडिंग कंपनी Reliance Industries ने rights issue के जरिए अपने share holder से 53,000 crore रुपीस से ज्यादा का अमाउंट कलेक्ट करने का ऐलान किया है। कंपनी को Debt free बनाने की दिशा में कंपनी का यह अब तक का सबसे बड़ा rights issue है। Market capitalization के हिसाब से देश की सबसे बड़ी कंपनी Reliance Industries Limited के share holders के लिए एक यूनिक अपॉर्चुनिटी आई है। ये अपॉर्चुनिटी है सस्ते में कंपनी के शेयर्स खरीदने की। Reliance Industries Limited के अनुसार ये rights issue 1257 रुपीस प्रति शेयर के प्राइस पर लाया जाएगा। Rights issue का साइज 53,125 crore रुपीस का होगा। कंपनी के हर 15 शेयर रखने वाले को मार्केट से कम प्राइस पर एक शेयर खरीदने का मौका मिलेगा। आगे वीडियो में इसके विस्तार से चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले जानते हैं क्या है rights issue और ये IPO यानी Initial Public Offering और FPO यानी Follow on public offer से कैसे अलग है। Rights issue का तरीका IPO और FPO से बिल्कुल अलग होता है। इसमें शेयर बाजार में पहले से ही लिस्टेड कंपनीज अपने करंट share holders को ही डिस्काउंटेड प्राइस पर शेयर्स देती हैं। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि IPO और FPO में कोई भी निवेशक आवेदन कर सकता है, लेकिन rights issue में करंट share holders को ही ये अधिकार होता है कि वो इसमें भाग लें या ना लें। वो अपने अधिकार का उपयोग कर भी सकते हैं और यदि उन्हें ये ऑफर पसंद नहीं आता तो इसे रिजेक्ट भी कर सकते हैं। शेयर बाजार में लिस्टेड कंपनीज फंड कलेक्ट करने के लिए rights issue लाती हैं। Rights issue के जरिए कंपनी अपने share holders को एक्स्ट्रा शेयर्स खरीदने का मौका देती हैं। Rights issue के जरिए share holders fixed ratio में ही एक्स्ट्रा शेयर्स खरीद सकते हैं। कंपनी ये रेशो तय करती है। उदाहरण के लिए अगर कंपनी ने rights issue के लिए वन इस टू फोर का रेशो तय किया है तो इसका मतलब ये है कि share holder को पहले से उसके पास मौजूद हर चार शेयर पर एक एक्स्ट्रा शेयर खरीदने का मौका मिलेगा। Rights issue के लिए समय का ऐलान कंपनी करती है। तय अवधि में ही ये इन्वेस्टर को एक्स्ट्रा शेयर्स खरीदने का मौका देती है। Reliance Industries Limited क्यों ला रही है rights issue? Reliance Industries Limited के अनुसार वो rights issue के जरिए 53,125 crore रुपीस कलेक्ट करेगी। Reliance Industries Limited द्वारा rights issue के जरिए 53,125 crore रुपीस के शेयर्स जारी किए जाएंगे, जो share holders के लिए निवेश का खास मौका होगा। इशू के लिए किस डेट के बीच अप्लाई करना होगा, इसका अनाउंसमेंट कंपनी बाद में करेगी। कितने में मिलेगा शेयर? कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने राइट इशू के जरिए दिए जाने वाले शेयर का प्राइस 1257 रुपीस रखा है। इसके शेयर का प्राइस वैसे 10 रुपए है, मतलब इसमें 1247 रुपीस का प्रीमियम शामिल होगा। देखा जाए तो ये एक अच्छी डील है, क्योंकि हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन यानी थर्सडे को बीएसई में Reliance Industries Limited का शेयर 1454 रुपीस पर ओपन हुआ और कारोबार के बीच 1494.5 रुपीस के हाईएस्ट लेवल पर भी पहुंचा।
मतलब कि जिस प्राइस पर राइट इशू दिया जा रहा है, वो अभी के मार्केट प्राइस से लगभग 14 परसेंट कम है। क्या होगा रेशियो? कंपनी के बोर्ड ऑफ़ डायरेक्टर्स ने राइट इशू का रेशियो वन is to fifteen तय किया है। मतलब कंपनी के हर पंद्रह शेयर रखने वाले को इसके ज़रिए एक शेयर खरीदने का मौका मिलेगा। कंपनी ने यह भी तय किया है कि इसके प्रमोटर अपने हिस्से के राइट का उपयोग करेंगे। Reliance Industries Limited को है बेहतर फ्यूचर की उम्मीद। रिलायंस को उम्मीद है कि आने वाले दिनों में इसका रिटेल और जियो अलग यूनिट का रूप ले सकता है। कंपनी का मानना है कि जियो में बेहतर भविष्य देखकर ही Facebook ने इसमें 9.9 परसेंट की हिस्सेदारी ली है। पहली बार आ रहा है राइट इशू। रिलायंस पहली बार rights issue ला रही है। हालाँकि कंपनी अपने शेयर होल्डर्स को कई बार बोनस शेयर का गिफ्ट दे चुकी है। कंपनी ने पहली बार 1983 में बोनस शेयर जारी किया था। उस वक्त रिलायंस ने हर पाँच शेयर्स के बदले तीन शेयर बोनस के रूप में दिए थे। इसके बाद 1997 में, फिर 2009 में और सबसे लास्ट में रिलायंस ने 2017 में बोनस शेयर जारी किए थे। कोई कंपनियाँ क्यों लाती हैं rights issue? Company fund collect करने के लिए rights issue पेश करती हैं। कई बार कंपनी बिज़नेस एक्सपेंशन या किसी दूसरी कंपनी की एक्विजिशन के लिए फंड कलेक्ट के लिए rights issue लाती है। कुछ कंपनीज़ डेट बर्डन को कम करने के लिए भी rights issue का सहारा लेती हैं, जैसा Reliance Industries के मामले में देखा जा रहा है। Rights issue का शेयर पर क्या असर पड़ता है? Rights issue का कंपनी के शेयर बेस पर सीधा असर पड़ता है। Rights issue के बाद कंपनी का इक्विटी बेस इंक्रीज हो जाता है। इसके चलते स्टॉक एक्सचेंज में कंपनी के शेयर की लिक्विडिटी बढ़ जाती है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि कंपनी के ओनरशिप में कोई चेंज नहीं होता है। इसका मतलब ये कि कंपनी का ओनर्स राइट उन्हीं लोगों के पास बना रहता है जो पहले से मालिक थे। डिस्काउंट पर मिलता है शेयर। Rights issue में कंपनी शेयर होल्डर्स को कम कीमत में शेयर प्रोवाइड करती है। इसका मतलब है कि अगर किसी कंपनी के शेयर का प्राइस स्टॉक एक्सचेंज में हंड्रेड रुपीज है और कंपनी rights issue में टेन परसेंट डिस्काउंट देती है तो कंपनी के एक्स्ट्रा शेयर खरीदने के लिए आपको प्रति शेयर नाइन्टी रुपीज देने होंगे। यहाँ पर हमारा आज का वीडियो समाप्त होता है। दोस्तों, आपने हमारे live complete stock market crash course के अब तक के सभी बैचेस को जिस तरह सपोर्ट किया, उसके लिए आपका धन्यवाद। अब हम अपने लाइव कोर्स के 4th बैच के साथ आ रहे हैं, जो 16 मई से शुरू हो रहा है। 4th बैच का रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुका है। साथ ही हम इस कोर्स की प्री बुकिंग पर 2, 3 और 4 मई को 37% का भारी डिस्काउंट भी दे रहे हैं। 37% का भारी डिस्काउंट सिर्फ 3 दिन के लिए वैलिड है, इसलिए इस मौके का फायदा जरूर उठाएँ। कोर्स का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दिया गया है। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो जरूर वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। साथ ही इन्वेस्टमेंट, फाइनेंस और स्टॉक मार्केट को सीखने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.finnovations.com जरूर विजिट कीजिए। अपनी किसी भी क्वेरी के लिए 8287936451 और 8287936452 नंबर पर कॉल और व्हाट्सएप कर सकते हैं। वीडियो को देखने और हमसे लगातार जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।